दोस्तों स्वागत है आपका एक बेहतरीन वीडियो में। इसमें हम लोग जानेंगे एक penny stock के बारे में जिसने पिछले एक साल के दौरान 700 परसेंट का रिटर्न दिया है। 700 परसेंट का रिटर्न यानी कि आपने अगर सौ रुपये लगाए होते एक साल पहले तो वो अभी तक आपके सात सौ रुपये बन गए होते हैं। इसका प्राइस आज की डेट में एटी फाइव रुपीज़ है। साथ ही हम लोग उसमें बहुत ही बेसिक लेवल के एनालिसिस भी करेंगे कि हमें कंपनीज को एनालाइज करते टाइम क्या-क्या बहुत बेसिक लेवल पे अगर एनालिसिस कर रहे हैं तो हमें क्या-क्या चीज़ें देखनी चाहिए। सबसे पहले जो हमें देखना है वो है प्रॉफिट्स। कोई भी देखिए बिजनेस है वो बिना प्रॉफिट्स के सस्टेन नहीं कर पाएगा। कोई भी कंपनी है, आप मान लीजिए छोटा सा छोटा एग्जांपल ले लीजिए कि मान लीजिए आप छोटी सी शॉप भी चलाते हैं, उसमें एक दो लोग काम करते हैं, तो अगर आप प्रॉफिट्स नहीं कमाएंगे, अपने बिजनेस से पैसा नहीं बनाएंगे, तो आप जो एक दो लोग काम करते हैं उनको क्या पैसा देंगे, कैसे वो बिजनेस चलता रहेगा। ठीक है, चलता रहेगा वाला तो बहुत ही बेसिक लेवल की चीज़ है कि उतना तो ज़रूरी है ही है। अगर आपको सस्टेन करना है, खाना दाल रोटी आपकी चलनी है, तो उसके लिए तो ये बहुत ही बेसिक लेवल की चीज़ है। साथ में बिजनेस ग्रो होगा तब जब आपके प्रॉफिट्स बढ़ेंगे। तो हमें क्या देखना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो बहुत ही बेसिक लेवल की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हमें फॉलो करनी चाहिए प्रॉफिट्स। किसी भी कंपनी को एनालाइज करते टाइम हमें देखना है कि क्या उसके प्रॉफिट्स टाइम के साथ बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे हैं। अगर वो बढ़ रहे हैं कॉन्स्टेंटली ईयर ओवर ईयर, अगर हम लोग देख रहे हैं कि वो बढ़ते जा रहे हैं, तो बहुत ही अच्छा पॉजिटिव सिग्नल है ये, और उसी के हिसाब से जो हमारा स्टॉक होगा वो भी उसी हिसाब से बढ़ेगा। क्योंकि देखिए कोई भी स्टॉक उतना ही आपको रिटर्न दे सकता है जितना कि कोई कंपनी आपको प्रॉफिट्स कमा के दे सकती है। ठीक है, कोई भी कंपनी जितने भी प्रॉफिट्स कमाती है उसी के बेसिस पे स्टॉक का रिटर्न वेरी करता है over a long period of time. Long period की बात हो रही है, अगर आप शॉर्ट टर्म में बात करेंगे तो शेयर का प्राइस ऐसे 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 ऐसे, तो ये काफ़ी सारी नॉइज़ होती है। नॉइज़ यानी कि छोटी मोटी न्यूज़ आई, कोई नेगेटिव न्यूज़ आई प्राइस नीचे चला गया, कोई पॉजिटिव न्यूज़ आई फिर ऊपर चला गया, फिर नेगेटिव नीचे। लेकिन जो भी कंपनीज का एक profit constantly year over year increase अगर होता रहता है तो आप देखेंगे उसका जो शेयर प्राइस होता है वो ऐसे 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 एक कॉन्स्टेंटली ग्रोइंग कंडीशन में होता है। तो हमें इस तरह की कंपनीज को हमेशा फोकस करना है जिनका प्रॉफिट जो है वो कॉन्स्टेंटली बढ़ता जाए। साथ ही हमें एक डेप्ट लेवल को भी एनालाइज करना है कि क्या उसका जो कर्ज लिया है कंपनी ने, क्या वो एक रीजनेबल लेवल का कर्ज है, कहीं ऐसा तो नहीं कि कंपनी बहुत ज़्यादा कर्जे में डूबी है और कोई ख़राब सिचुएशन आने पर अचानक से कोई बैड सिचुएशन आने पर कोई मार्केट मार्केट में बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं। देखिए इंटरनेशनल इवेंट्स होते रहते हैं, कुछ सेक्टर्स में कभी-कभी दिक्कतें आ जाती हैं, किसी चीज़ के प्राइस बढ़ गए, पेट्रोल के प्राइस बढ़ गए, ऑयल के प्राइस बढ़ गए, कमोडिटीज़ के प्राइस बढ़ जाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें सिचुएशंस आती रहती हैं। तो ऐसा तो नहीं कि कोई छोटी सी सिचुएशन आई या फिर कोई छः सात महीने दस महीने का जैसे कोविड आ गया, तो इस तरह की सिचुएशंस में क्या ऐसा तो नहीं कि कंपनी इतना ज़्यादा कर्जा है कंपनी के ऊपर कि वो इस पीरियड को सस्टेन ही ना कर पाए। तो ये सब चीज़ें हमें एनालाइज करनी होती है, ये बहुत ही बेसिक लेवल की चीज़ें हैं। उसके बाद तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ एक होती है promoter holding. Promoter holding में हमें ये देखना है कि क्या उस कंपनी की promoter holding समय के साथ बढ़ती जा रही है। अगर बढ़ती जा रही है तो ये बहुत ही पॉजिटिव सिग्नल है। भाई हमें कंपनी के बारे में कुछ नहीं पता, ठीक है, लेकिन जो promoter होता है उसे कंपनी का ए टू जेड पता होता है, उसे कंपनी के बारे में हर चीज़ पता होती है कि कंपनी में काम कैसे होता है, कंपनी में कितना प्रॉफिट होता है, कितना लॉस होता है, कंपनी में चीज़ें कैसे चल रही हैं, कंपनी फ्यूचर में कैसा करेगी, तो हर चीज़ की नॉलेज उसे होती है। तो अगर promoter की होल्डिंग बढ़ रही है तो ये बहुत ही पॉजिटिव सिग्नल है कि हम उस कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो जहाँ पर ये तीनों चीज़ें ग्रीन हैं, तीनों चीज़ें एकदम बढ़िया हैं, एक नंबर है, तो ये स्टॉक छोड़ने लायक नहीं है। इसने एक साल में आपको 700% रिटर्न दिए हैं और आगे भी मैं उम्मीद करता हूँ कि ये स्टॉक बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन करेगा और अच्छे multibagger रिटर्न्स देगा। Over a long period of time का मतलब है छः महीने, साल भर, दो साल, तीन साल, ठीक है। अगर आप बहुत शॉर्ट टर्म में इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो देखिए कोई भी चीज़ गारंटीड नहीं है। शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक्स बहुत ही वॉलेटाइल होते हैं, बीस परसेंट गिर गए, बीस परसेंट उठ गए, ठीक है, तो उसको आप अगर उस बेसिस पे एनालाइज कर रहे हैं तो गलत है। हमें एक long term के साथ सोचना है। long term देखिए साल भर में सात सात सौ परसेंट रिटर्न दिया है, ठीक है, तो बहुत बड़ी बात है अपने आप में। तो चलिए इस स्टॉक के बारे में देखते हैं और उसके फिगर्स देखते हैं, फाइनेंशियल्स देखते हैं कि कैसे कैसे ऐसी चीज़ें हो पाई हैं, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं, डैशबोर्ड में जाते हैं, तो इस स्टॉक का नाम है BRPL, ठीक है सर, BRPL है बंसल रूफिंग प्रोडक्ट्स लिमिटेड। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस की। प्रॉफिट एंड लॉस में आप देखिए ओवर द ईयर्स इसने सेल्स देखिए कॉन्स्टेंटली इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, कॉन्स्टेंटली इंक्रीज हो रही है। किसी किसी ईयर में थोड़ी बहुत दिक्कत समझ में आती है, कोई इशू हुआ, छोटी मोटी बात हुई, ठीक है, लेकिन आप देख लीजिए कॉन्स्टेंटली इंक्रीजिंग ऑर्डर में इसकी सेल्स रही है। बाकी यहाँ पे देखिए कोविड की सिचुएशन रही है तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है कंपनीज को वापस ट्रैक पे आने में। फिर भी देखिए नेट प्रॉफिट्स देखिए, नेट प्रॉफिट्स देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखना चाहिए। अभी क्वार्टरली बेसिस पे चीज़ें बहुत क्लियर नहीं होती हैं, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जब आप देखेंगे तो कॉन्स्टेंटली देखिए इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग प्रॉफिट्स है, तो ये बहुत ही पॉजिटिव सिग्नल है, बहुत पॉजिटिव सिग्नल है, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस आपने देख लिया। दूसरी बात हम लोग ने करी थी कि डेप्ट रेशियो, डेप्ट की अगर बात करेंगे तो balance sheet में हम देखते हैं डेप्ट रिजर्व जो हो गया कंपनी का, जो प्रॉफिट्स उसने बनाए हैं उसको अपने पास रिटेन किया है, उसको बांटा नहीं है, ठीक है। तो ये जो है रिजर्व दिखा रहा है डेप्ट। बोरोइंग अगर आप देखेंगे तो देखिए दो करोड़ की बोरोइंग है, बारह करोड़ का इनके पास रिजर्व है, तेरह करोड़ का। तो ये एक रेशियो अगर आप देखेंगे डेप्ट टू इक्विटी zero point one three. डेप्ट टू इक्विटी हम लोग जो एक स्टैंडर्ड देखिए कोई नहीं होता है। कभी कभी क्या होता है कि स्टार्टिंग में कंपनीज को काफ़ी पैसा चाहिए होता है अपनी ग्रोथ करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे तो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 0.13 है, काफ़ी अच्छा रेशियो है। डेप्ट कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा नहीं है, कंपनी के प्रॉफिट्स बहुत बेहतरीन तरीके से बढ़ते जा रहे हैं ईयर ओवर ईयर, ठीक है। फिर आप इन्वेस्टर्स की बात करिए, प्रोमोटर्स की बात, प्रोमोटर्स देखिए अपनी होल्डिंग को कॉन्स्टेंटली बढ़ाते जा रहे हैं, कॉन्स्टेंटली बढ़ा रहे हैं बहुत ही प्यारे तरीके से। तो मतलब इसमें जो तीन सिग्नल्स हैं ये बहुत ही पॉजिटिव सिग्नल्स हैं और मुझे उम्मीद है कि ये शेयर बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। अब आप इसका चार्ट देख लीजिए, वन ईयर पीरियड में इसका प्राइस था सत्रह रुपये, सत्रह रुपये से ये एटी फाइव हंड्रेड के आसपास तक गया है। बहुत ही प्यार से देखिए इसका प्राइस बढ़ा है। होता क्या है देखिए, जब कंपनी बहुत छोटी होती है तो बहुत कम लोग उसको एनालाइज करते हैं या बहुत लोगों का ध्यान उस पर नहीं जाता है। जैसे जैसे कंपनी के प्रॉफिट बढ़ते जाते हैं लोग उसको एनालाइज करते हैं, बड़े बड़े ये जो फर्म्स होते हैं वो उसको एनालाइज करते हैं, तब वो उसमें इन्वेस्टमेंट बढ़ता है, इन्वेस्टमेंट बढ़ता है तो प्राइस बढ़ता है। जैसे जैसे स्टॉक डिस्कवरी होती जाती है मार्केट में लोग फिर एनालाइज करने लग जाते हैं, देखते हैं प्राइस बढ़ रहा है, इसका प्राइस बढ़ रहा है। जैसे जैसे प्राइस बढ़ता है और लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, फिर देखते हैं ये स्टॉक अच्छा है, इसमें प्रॉफिट्स आ रहे हैं, कंपनी ग्रो कर रही है, बहुत अच्छे से स्मूथली से ग्रो हो रही है। तो ऐसे केस में फिर लोग और इन्वेस्ट करते हैं तो इसका प्राइस और बढ़ता है। तो ये बहुत ही अच्छा स्टॉक है मेरे हिसाब से, जिसमें कि आप long term के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और इसमें ऐसी कोई नेगेटिव चीज़ नहीं दिख रही है मुझे जिस जिससे कि ये कहा जा सके कि ये ख़राब स्टॉक है। कंपनी प्रॉफिट्स कमा रही है, प्रॉफिट्स कॉन्स्टेंटली ग्रो हो रहे हैं। जैसे जैसे प्रॉफिट्स ग्रो होते जाएंगे वैसे वैसे कंपनी ग्रो होती जाएगी, स्टॉक का प्राइस भी बढ़ता जाएगा और ये आपको multibagger रिटर्न ज़रूर देगा। आगे आने वाले वीडियोस में हम लोग ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, स्टॉक्स को एनालाइज करना, उनके बारे में समझना और काफ़ी सारी चीज़ों को हम लोग धीरे धीरे सीखते जाएंगे और अपनी इन्वेस्टमेंट नॉलेज को स्ट्रॉन्ग बनाते जाएंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि आपकी कोई इंपॉर्टेंट नॉलेज मिस ना हो जाए। Thank you.